हेलो, नमस्कार, आदाब, कैसे हैं आप? Bhavana Good Feel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और मैं अभी बनाने जा रही हूँ लौकी के इतने स्वादिष्ट और टेस्टी हेल्दी लड्डू जो आप व्रत में ट्राई कर सकते हो। अगर आपने व्रत रखा है तो आप इसे व्रत में भी बहुत ही आसानी से खा सकते हो। अगर आपके घर में कोई त्यौहार है तब भी आप बना सकते हो, या फिर आपका मीठा खाने का मन है तब भी आप इस रेसिपी को जरूर से ट्राई कीजिएगा। और स्पेशली ये जो लड्डू हैं वो मैंने व्रत के लिए ही बनाए हैं, तो आप इस लड्डू को व्रत के लिए ट्राई कर सकते हो। तो इसके लिए लिया है मैंने ये लौकी लिया है। तो लौकी आप थोड़ा कच्चे लीजिए जिसमें बीज ना हो। तो लौकी लिए सबसे पहले इसे धो लीजिए। धोने के बाद में आप इसके फ्रंट वाला जो एरिया है उसे काट दीजिए छील के। और आप इसे चाहे तो छोटे वाले कद्दूकस से इसे ग्रेट कर लीजिए, कद्दूकस कर लीजिए। अगर आप नहीं कर सकते तो आप इसे मिक्सी में डालकर इसका एक पेस्ट रेडी कर लीजिए। तो मैंने लौकी को धोकर काट कर छील कर इसका मैंने पेस्ट रेडी कर लिया है और ये लौकी का पेस्ट रेडी है। तो बस अब करते हैं लड्डू बनाना स्टार्ट। तो इस लड्डू को बनाने के लिए जो सामग्री पड़ेगी वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो मैंने इसके लिए लिया है ये आधा कटोरी ताज़ा मलाई ली है, तो दूध के ऊपर जो मलाई आ जाती है। साथ ही में शुगर पाउडर लिया है, कोकोनट पाउडर लिया है, ड्राई और मैंने थोड़े से चॉप किए हुए बादाम और काजू लिए हैं और हरी इलायची का पाउडर लिया है। तो गैस करते हैं चालू। गैस मैंने चालू कर दिया है और कढ़ाई गर्म हो गई है तो इसमें डालेंगे लौकी का पेस्ट। तो सबसे पहले मैंने लौकी का पेस्ट इसमें डाल दिया है और लौकी का पेस्ट को जब तक हमें पकाना है, जब तक इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो जल नहीं जाता और हल्का सा ये डो फॉर्म में नहीं आ जाता है, तब तक हम इसे पकाएंगे। तो करीब पाँच से छह मिनट तक इसे हाई फ्लेम पर मैं पकाऊंगी ताकि इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो जल जाए। तो आप देख सकते हो हल्का सा सूखा सा हो गया है, पाँच मिनट हो गए हैं। इसके बाद में हम इसमें मलाई ऐड करेंगे। तो आप ये रखिए कि आप जो मलाई यूज कर रहे हैं उस मलाई में दूध ज्यादा ना हो। अगर आपने मलाई में दूध ज्यादा लिया है तो आपको ज्यादा देर तक ये पकाना पड़ेगा। तो मैंने मलाई मलाई लिया था, दूध नहीं लिया था, तो मैं इसे इस तरह से पका लेती हूँ। जो मलाई है उस मलाई से ना तो आपको इसे मिल्क पाउडर डालने की जरूरत पड़ेगी, ना ही मावा डालने की जरूरत पड़ेगी और ना ही दूध डालने की जरूरत पड़ेगी। दूध जब डाल देते हैं दूध तो उसे जलाना पड़ता है, काफी देर तक गैस पर खड़े होना पड़ता है। तो बस मैंने मलाई यूज की है, इसमें बहुत ही बड़ा टेस्ट आएगा। आप देख सकते हैं हल्का सा ही गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। तो करीब पाँच से छह मिनट मैंने इसे पका लिया है। इसके बाद में डालेंगे इसमें नारियल का बुरादा, हरी इलायची का पाउडर और चॉप किए हुए काजू और बादाम। आपके पास में और भी कोई ड्राई फ्रूट्स है आप उसे भी डाल सकते हो, अगर नहीं है तो आप इसे भी स्किप कर सकते हो, ये ऑप्शनल है। हाँ, डालेंगे तो इसका टेस्ट अच्छा आएगा। तो अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि ये सब मिक्सचर जो बना मैंने कढ़ाई में बनाया है वो एकदम डो फॉर्म में आ गया है और कढ़ाई का तला छूटने लगा है। तो ये हल्का सा गाढ़ा हो गया है। तो क्या करना है, गैस को बंद कर देंगे। बिल्कुल रेडी है ये, गैस बंद कर दिया है और इसे एक बर्तन में हम पलट लेंगे जिसमें हमें लड्डू रेडी करने हैं। तो बस क्या करना है, इसे मैं एक बाउल में निकाल लेती हूँ और इसको हम ठंडा होने देंगे सबसे पहले। और ठंडा होने के बाद में हम इसके लड्डू बनाएंगे। तो बस इसे रख देते हैं जब तक ये ठंडा नहीं हो जाता है नॉर्मल टेम्परेचर। तो बस मैं इसको रख देती हूँ और इसके बाद में हम इसको आगे का प्रोसेस करेंगे।
तो मैंने इसे रख दिया है और करीब पाँच छः मिनट हो गई हैं, ये ठंडा हो गया है और इसके ठंडे होने के बाद ही आप इसमें शुगर पाउडर ऐड करेंगे। तो मैं इसे डाल देती हूँ। अगर आपने इसे में गर्म नहीं डाल दिया तो शुगर पाउडर एकदम से पानी में हो जाएगा। और साथ ही मैंने एक पिंच लिया है, एक चुटकी लिया है इसमें पीला कलर लिया है। आपके पास है तो आप ज़रूर से डालिएगा। इस सबको डालने के बाद में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर आपने जो बूरा है, शुगर पाउडर है, वो गर्मा गर्म पेस्ट में ही डाल दिया तो एकदम पतला हो जाएगा। तो उसको ठंडा होने के बाद में आपको डालना है, इस बात का आपको खास ध्यान रखना है। तो बस इसका डो बिल्कुल रेडी हो गया है। आप इसके लड्डू बनाएँगे और इसके लड्डू बनाना बहुत आसान है। आप इसे ज़रूर से व्रत में बनाइएगा। आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और साथ ही जो बेल आइकन का बटन होता है उसे प्रेस कर दीजिएगा। वो जो बटन है उसको प्रेस करने के बाद ही आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलेंगे और आपको, आप तक मेरी वीडियो पहुँच पाएगी। तो उस बटन को आपको दबाना ज़रूरी से है। और इसके बाद में आप देख सकते हैं मैंने सारे लड्डू बना के रेडी कर लिए हैं। आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो लड्डू बन के रेडी हो गए हैं। आप इसे आठ से दस दिन तक बिल्कुल आराम से एंजॉय कर सकते हैं फ्रिज में रख के। और ये लड्डू मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। एकदम सॉफ्ट, मुलायम, एकदम मलाई की तरह मुँह में घुलने वाले लड्डू हैं। आप ज़रूर से बनाइएगा। तो मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। बाय सी you, take care. आप रखिए अपना ख्याल। बाय सी यू और bye see you, take care.